कंपनी का नाम है nila spaces limited. इसके करंट स्टॉक का प्राइस तीन रुपये चालीस पैसे है। इस कंपनी ने एक दिन में ज़ीरो परसेंट का रिटर्न दिया है। पिछले एक हफ़्ते में भी इस कंपनी ने ज़ीरो परसेंट का रिटर्न दिया है। पिछले एक महीने में इस कंपनी ने six point twenty five percent का रिटर्न दिया है। पिछले एक साल में इस कंपनी ने माइनस एट पॉइंट इलेवन परसेंट का रिटर्न दिया है। पिछले पाँच सालों में इस कंपनी ने three point zero three percent का रिटर्न दिया है और अब तक इस कंपनी ने 3.03 परसेंट का रिटर्न दिया है। अब चेक करते हैं इस कंपनी के स्कोर कार्ड को तो कंपनी की परफॉर्मेंस लो है, वैल्यूएशन हाई है और ग्रोथ के चांसेस लो है। कंपनी का मार्केट कैप 135 करोड़ का है, पीई रेशियो माइनस twenty nine point forty three percent का है, R O C E minus four point ninety eight percent का है, R O E minus three point sixty five percent का है। 2015 में इस कंपनी का रेवेन्यू था ज़ीरो रुपीज़ का, जो कि 2023 में बढ़कर हो गया है 3.78 करोड़ का। इस कंपनी ने 2017 में 39.02 करोड़ का रेवेन्यू जनरेट किया था। इसके बाद हर साल इस कंपनी का रेवेन्यू इंक्रीज होता गया। 2020 में इस कंपनी ने 90.98 करोड़ का रेवेन्यू जनरेट किया था। इसके बाद से वापस इसका रेवेन्यू गिरना शुरू हो गया और 2023 में वो कम होकर हो गया 3.78 करोड़ का। 2015 में इस कंपनी की नेट इनकम थी ज़ीरो रुपीज़ की, जो कि 2023 में और कम होकर हो गई माइनस फोर पॉइंट जीरो सिक्स करोड़ का, यानी कि इस कंपनी को 4 करोड़ का लॉस हुआ है। पिछले तीन साल से देखें तो लगातार इस कंपनी को लॉस ही हुआ है। 2017 में इस कंपनी की सेल थी 28.56 करोड़ की, जो कि 2023 में कम होकर हो गई है 1.01 करोड़ की। अब चेक करते हैं इस कंपनी की शेयर होल्डिंग को। कंपनी के प्रमोटर्स के पास कंपनी का 61.90 परसेंट शेयर है। म्यूचुअल फंड और डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशन में इस कंपनी के 0 परसेंट शेयर है। फॉरेन इंस्टीट्यूशन में इस कंपनी का 2.51 परसेंट शेयर है और रिटेल इन्वेस्टर्स के पास कंपनी का 35.58 परसेंट शेयर है। कंपनी की नेट इनकम और रेवेन्यू अनस्टेबल है और कंपनी के मेजोरिटी शेयर प्रमोटर्स के पास है। तो फिलहाल आपको उस कंपनी में इन्वेस्ट नहीं करना चाहिए, आपको थोड़ा वेट करना चाहिए। और अगर आपने अब तक अपना DEMAT ACCOUNT ओपन नहीं किया तो डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिलेगा, वहां से आप अपना DEMAT ACCOUNT ओपन कर सकते हैं। और अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो इसे लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें और ऐसी वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें।